जय हिंद दोस्तों, मैं दिव्या लेकर आई हूँ आपके एडवांस मेकअप क्लास का अमेजिंग एक और डे आपके लिए। तो दोस्तों, हमारा आज का टॉपिक भी बहुत अमेजिंग होने वाला है हमेशा की तरह, और होप आज की वीडियो भी आपको बहुत अच्छी लगे क्योंकि ये भी रिक्वेस्टिंग वीडियो है। जैसा कि मैंने लास्ट टाइम भी आपको बताया था कि अब हम आपके सारे रिक्वेस्टिंग वीडियो ही बनाएंगे। जैसे जो जो आपका कंसर्न रहेगा, जो भी आप लोग सीखना चाहते हो, जो भी international makeup, national makeup, traditional makeup से रिलेटेड आपके डाउट है, क्वेश्चन है, क्वेरीज है, वो आप मुझे कमेंट में या फिर इंस्टाग्राम पे हमें मैसेजेस में बताइए। अपने रिक्वायर्ड रिक्वेस्टेड लुक आप हमें इमेजेस में भी भेज सकते हो, सो that हम वो सेम लुक आपके लिए क्रिएट कर सकें। तो आज का जो टॉपिक है वो है हमारा वाइट सेट आईज पे कैसे काम कर सकते हैं। तो वाइट सेट आईज पे काम करते हुए फ्यूजन ब्राइडल लुक यहाँ पर मैं क्रिएट करने वाली हूँ। फ्यूजन ब्राइडल लुक में हम लोग H D high definition makeup जिसे हम बोलते हैं वो क्रिएट करेंगे। एक ब्यूटीफुली हम इंडियन ट्रेडिशनल फ्यूजन ब्राइडल का कॉम्बिनेशन क्रिएट करने वाले हैं, जिसमें बहुत ही सटल मेकअप, एलिगेंट मेकअप, क्योंकि देखिए मैंने लास्ट टाइम भी आपको ये चीज़ बताई थी कि bridalmakeup में कंपलसरी नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा लाउड मेकअप करो। bridalmakeup आपके क्लाइंट के टेस्ट पे या चॉइस पे डिपेंड करता है, आप उनको सटल मेकअप भी दे सकते हो उनकी चॉइस के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर fusion bridalmakeup high definition look के साथ प्लस वाइट सेट आईज, तो काफ़ी कुछ नया सीखने को मिलने वाला है आप लोगों को। तो होप आपको ये वीडियो अच्छी लगे, वीडियो एंड तक देखिएगा और वीडियो में जो भी बेस्ट पार्ट होगा तो कमेंट करके बताइएगा। और फ्रेंड्स, चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए नई वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए। पहले बस मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो हमारे वीडियोस को बिना सब्सक्राइब करे हुए देखते हैं, तो प्लीज़ फ्रेंड्स ऐसा मत कीजिए, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने से आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेशन मिलती रहेगी और आपको बहुत नया नया अमेजिंग नई नई चीज़ें सीखने के लिए मिलेंगी।
उसके लिए
खुद को अपडेट रखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए दोस्तों आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारी मॉडल की आईज़ वाइड सेट है, यानी कि दोनों आईज़ के बीच में मैक्सिमम डिस्टेंस है। कितने टाइप की आई शेप्स होती हैं और उन्हें कैसे डील करना चाहिए, ये ऑलरेडी मैं प्रीवियस वीडियो में बेसिक की क्लास में बना चुकी हूँ। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वो अच्छे से देख लीजिए कि कौन-कौन सी आईज़ होती है और उन्हें हम कैसे करेक्ट कर सकते हैं। मेकअप में बेसिकली हमने फीचर करेक्शन पे फोकस करना होता है बेस बनाने के बाद। तो फीचर करेक्शन में जो होता है आपका आईज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है फेस शेप के साथ साथ। तो यहाँ पर मैं अपनी अकॉर्डिंग टॉपिक्स को कवर कर रही हूँ और जैसे कि वाइट सेट का आप लोगों का रिक्वेस्ट था वो उसे कवर कर रही हूँ, बट आप लोगों का कोई और आई शेप के लिए भी आप चाहते हैं मैं वीडियोस बनाऊँ तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। वाइट सेट आइज़ में आईब्रोज का डिफाइनिंग से पहले जो आपने इंपॉर्टेंटली ध्यान रखना है कि आपने लेंथ को एक्सटेंड करना है फ्रंट साइड से, यानी कि आपने फ्रंट से आईब्रोज़ को थोड़ा आगे बढ़ाना है क्योंकि आईब्रोज़ में भी काफ़ी बार डिस्टेंस होता है। उसके बाद अच्छे से अपने आईब्रोज़ के एक्स्ट्रा एरिया को कवर कीजिए। Then अच्छे से डिफाइन करते हुए आपने नोज़ के साथ साइड में कॉन्टूरिंग देते हुए आईब्रोज के फ्रंट से डाउन साइड में कंटूर देना है और कनेक्ट करना है। इससे काफ़ी हद तक एक इल्यूजन क्रिएट होता है कि जो हमारे नोज़ के बीच में डिस्टेंस है वो डिस्टेंस मिनिमाइज हो जाता है। थ्री डी कॉन्टूर मैं यहाँ पे करने वाली हूँ। पहले मैंने डार्क कलर यूज़ किया है, देन उसके बाद हम सॉफ्ट ब्राउन कलर यूज़ करेंगे। स्किनी कलर ब्राउन है, डार्क एंड लाइट दोनों ही ब्राउन कलर हैं और दोनों ही स्किन के साथ मर्ज करने के लिए हम थ्री डी टेक्निक यूज़ करेंगे। देन आई कॉन्टूर करने के लिए अपने अकॉर्डिंग आप ब्राउन शेड भी ले सकते हो। मैं ड्रेस के अकॉर्डिंग पिंक ड्रेस है, लाइट पिंक बेज कलर का ड्रेस है, तो वाइन कलर डार्क कॉन्टूर के ले रही हूँ। बट आपने यहाँ पे ध्यान रखना है वाइट सेट आइज़ में जब आप कॉन्टूर करोगे तो आपने आउट साइड से बाहर नहीं आना है। आई शेडो को प्रोमिनेंट करने के लिए यहाँ पे लिक्विड लिपस्टिक का मैं यूज़ कर रही हूँ। आई शेडो में मोस्टली प्रॉब्लम आता है, जैसे आप eye shadow single eye shadow को प्रोमिनेंट एंड विजिबल इफेक्ट देने के लिए बहुत अच्छा ट्रिक है कि आप कोई भी creamy product, liquid lipstick, cream, eye shadow, creamy eye shadow लेके आप आईलिड पे लगाइए एंड देन उसके बाद अपने आप सेम कलर जैसे flash palette cream flash palette हम यूज़ करते हैं, सेम कलर भी आई शेडो के जैसा यूज़ कर सकते हैं। तो मैं सेम आई शेडो देने वाली, सेम आई शेडो में मैंने सेम कलर के लिपस्टिक यूज़ किए हैं और उसे अपने आउटर कॉर्नर आईलिड से लेकर ऊपर क्रीज तक बफ करना है। Shiny colour centre of eye ball पे रखिए। पूरे आई शेडो एप्लीकेशन में जो, जो बहुत इंपॉर्टेंट आपने वाइट सेट आइज में ध्यान रखना है वो ये है कि अपने आउटर कॉर्नर से बाहर नहीं आना है। और अगर आप लोअर साइड में शेडिंग दे रहे हो तो लोअर साइड में भी आपने आउटर कॉर्नर से बाहर नहीं आना है। आपने इनर कॉर्नर के साथ उसे कनेक्टिविटी देके इनर कॉर्नर से आप थोड़ा सा नोज़ की साइड में उसे एक्सटेंड कर सकते हो। तो इससे जो आपका जो इन साइड वाला यानी कि आइज़ का जो वाइट सेट वाला इफेक्ट है वो काफ़ी हद तक आइज़ में भी मिनिमाइज हो जाता है। आई शेडो को और इन्हेंस करने के लिए आप शिमर पिगमेंट कुछ भी यूज़ कर सकते हो, बट यहाँ पर मैं लूज पिगमेंट फॉकलर का यूज़ कर रही हूँ। बहुत ही प्यारा शेड है ये और इसमें थ्री डी इफेक्ट है, यानी थ्री डी इफेक्ट का मतलब मोनोक्रोमैटिक कलर है। इसमें तीन चार कलर के रिफ्लेक्शन आपको मिलेंगे और ये आपके आई मेकअप को बहुत अच्छे से इन्हेंस करेंगे। तो क्विक एंड ईजी मेकअप भी है आइज़ के लिए। फिक्सिंग स्प्रे के साथ मैंने वेट ब्रश के साथ इसे एप्लीकेट करा है, तो जो आई शेडो पिगमेंट झड़ने का या फेड होने का आपको प्रॉब्लम होता है वो भी इससे नहीं होगा। इसे भी हम थोड़ा सा अच्छे से ब्लेंडिंग देंगे। Shading blending high definition makeup है तो ध्यान रखना है। वाइट सेट आइज में लाइनर से जो इल्यूजन आप क्रिएट कर सकते हो, टीयर पॉइंट से आप इनर कॉर्नर पे एक्सटेंडेड लाइनर दोगे स्मॉल स्मॉल स्टेप्स में। यहाँ पर सिंपल लाइनर के साथ आपको फीचर करेक्शन सिखा रही हूँ, कोई क्रिएटिव लाइनर नहीं है। जस्ट आपने लैश लाइन को फॉलो करना है। आउटर साइड से हम विंग को बिल्कुल भी एक्सटेंड नहीं करेंगे, सिर्फ अपना जो लैश लाइन है उसको फॉलो करेंगे, बट इनर कॉर्नर से हमने अच्छे से आइज़ को टीयर पॉइंट के पास से एक्सटेंडेड लाइनर देना है। इसे हम कई बार डव लाइनर भी बोलते हैं, ये टीयर पॉइंट से निकला हुआ जो लाइनर होता है क्रिएटिव लाइनर में भी आपने देखा होगा, लोग काफ़ी यूज़ करते हैं। बट ऐसी आइज़ के लिए अगर आप सॉफ्ट वे में बिगिनर हो तो इतना ही यूज़ कीजिए। बस आपने एक इल्यूजन क्रिएट करना है, आइज़ का जो इफेक्ट है वो आपने इनर कॉर्नर की तरफ दिखाना है, बाहर की तरफ एक्सटेंड नहीं करना है। इसमें आई शेडो में भी आपने ध्यान रखना है, जो आप eye shadow application technique use कर रहे हो वो हॉरिजॉन्टली होगी, यानी कि सी शेप में होगी, वर्टिकली नहीं करेंगे, वी शेप में आउटसाइड में निकला हुआ। देन आई मेकअप डन करने के बाद मैं आपको यहाँ पे इल्यूजन दिखाती हूँ। पाउडर हम बफ करके जो बेकिंग के लिए रखा था उसे रिमूव कर देते हैं। एंड आप देख सकते हो इनका जो आईज़ का लुक है वो काफ़ी अच्छा लग रहा है। और ये H D high definition makeup आप पार्टी मेकअप में दीजिए, ब्राइडल में दीजिए, सब मेकअप में अच्छा लगेगा। पर मेनली जो टेक्निक है आपका उस चीज़ का आपने ध्यान रखना है कि नोज़ के साथ कनेक्टेड रहे, आपका कॉन्टूरिंग मिनिमाइज नहीं होना चाहिए। फेस पे भी मेकअप डन करने के बाद अब ये प्यारा सा मेकअप आप किसी भी लुक के लिए क्लाइंट को देना चाहो दे सकते हो। मेनली bridal मेकअप में या एंगेजमेंट मेकअप में आपका जो फीचर करेक्शन है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि क्लाइंट के फीचर्स डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हो सकते हैं और उनके लिए उनके फीचर्स को अगर आपने करेक्ट कर दिया वही उनके स्पेशल डे के लिए, स्पेशल ओकेजन के लिए बहुत बढ़िया सा मेकअप हो जाता है। कंपलसरी नहीं है, इंपॉर्टेंट नहीं है कि आप उनको क्रिएटिव क्रिएटिविटी ही करके दिखाओ, आप उनके फीचर को परफेक्ट कर दो एक सटल हाई डेफिनेशन मेकअप के साथ, उनके लिए इतना भी बहुत होता है। तो आप देख सकते हो इनका नोज़ में जो डिस्टेंस था वो काफ़ी मिनिमाइज हो चुका है और काफ़ी क्लोज सेट, मतलब एक आइडियलाइज जो होती है आलमंड शेप की सफिशेंट डिस्टेंस के साथ वो दिख रही है। और होप आपको ये अच्छा लग रहा होगा देखने के लिए। और आपको अगर इससे रिलेटेड और भी कुछ डिटेल में बेस से रिलेटेड, हाईलाइटिंग कॉन्टूर से रिलेटेड, कोई भी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो चाहिए या और किसी डिफरेंट टाइप की आइज़ के लिए आप मैं चाहते हो कि मैं वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। एज प्रोफेशनल आर्टिस्ट आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है कि सेम टेक्निक आप हर किसी के फेस पे यूज़ नहीं कर सकते हो। अकॉर्डिंग टू फीचर्स काम करना बहुत ज़रूरी है। और आप देख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग टू फीचर्स काम करने की वजह से हमने इनकी ब्यूटी को कितना इन्हेंस कर दिया है। एलिगेंट मेकअप में भी बहुत सुंदर लग रही हैं।
तो होप दोस्तों आज की वीडियो में भी आपने बहुत कुछ नया सीखा। कुछ भी नया सीखा है तो कमेंट में करके बताइएगा। और वीडियोस में जो भी आप सीख रहे हैं उसकी प्रैक्टिस करके हमें पिक्चर शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए नई वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए। लाइक शेयर कमेंट। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय।